Hello everyone, welcome back to Rankers JEE. ये सामने आपको एक डरावना सा सवाल दिख रहा होगा, डेफिनेट इंटीग्रेशन के जो भी सवाल JEE Main में पूछे जाते हैं मैक्सिमम क्वेश्चंस में आपको जीआईएफ मॉडुलस का इंक्लूजन दिख जाता है। तो before solving this question I hope कि आपने ये चीजें जरूर कर रखी होंगी। ये हर एक स्टैंडर्ड बुक, हर एक स्टैंडर्ड मॉडुलस में आपको ये प्रॉब्लम्स दिख जाता है। अगर आपसे ये वाला सवाल नहीं हो पा रहा फिर आप इस सवाल पे मत आइए, पहले आप अपने कॉन्सेप्ट्स को वहां पे क्लियर करो, है ना। इसका आंसर जरूर आपको कमेंट सेक्शन में बताना। यहाँ पे ये वाला जो ब्रैकेट है represents the greatest integer function. तो आइए इस प्रॉब्लम पे देखते हैं। बेसिकली एक बड़ा सा मॉडुलस बाहर लगा हुआ है और अंदर कुछ इस तरह की चीजें हमें दी हुई हैं। अब कैसे सॉल्व करना, चलो मॉडुलस का काम तो बाद में आएगा, जो आंसर आएगा हम उसमें डायरेक्ट मॉड करके पॉजिटिव करके बता देंगे, लेकिन इसे हम कैसे सॉल्व करें ध्यान से समझिए। ये लिखा हुआ है zero to root pi by two. अब एक एक चीज समझते हैं। ये जीआईएफ बाहर बड़ा सा लगा हुआ है। एक बात बताओ मुझे, ये जब हम पूरा कंप्लीट जीआईएफ के साथ ले लेंगे तो ये बेसिकली क्या बन रहा होगा? कहोगे यार ये एक इंटीजर ही रिटर्न कर रहा होगा, बात सही है ना एकदम? कहोगे यार बिल्कुल सही बात है, ये एक इंटीजर रिटर्न कर रहा होगा। और आपको एक प्रॉपर्टी बहुत मजेदार पता होगी कि जब भी हम जीआईएफ में इंटीजर रखते हैं, इंटीजर प्लस सम एक्स, तो ये इंटीजर बाहर फेंक देता है और अपना ये एक्स एज it is रख लेता है। जैसे नाइन प्लस टू पॉइंट एट अगर आपने की तो इलेवन पॉइंट एट आता है, तो नाइन आप बाहर रख दो और पॉइंट एट आप अंदर ही रखो। जैसे ये हमने कहा भाई कि ये नाइन प्लस टू पॉइंट एट की वैल्यू आपको बतानी है, तो चाहे आप इलेवन पॉइंट एट की वैल्यू निकालो, चाहे आप टू पॉइंट एट और यहाँ पे प्लस नाइन की वैल्यू निकालो, बात बराबर आएगी। ये इलेवन आएगा, ये नाइन प्लस टू यहाँ भी इलेवन आएगा। तो ये प्रॉपर्टी आपको देखने को मिलती है। तो सेम चीज हम यहाँ पे कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको लिखता हूँ zero to root pi by two. हमने एक चीज को क्या है जीआईएफ के अंदर से बाहर निकाल लिया, यहाँ पे सिंपली बच रहा है ये वाली चीज x square d x plus ये क्या है हमारा, अब माइनस कॉस एक्स यहाँ पे बच जाएगा, माइनस कॉस एक्स। और हमने साथ ही साथ में क्या किया, इसको भी डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, root over pi by two कर दिया, यहाँ पे हमने डी एक्स लगा दिया। एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं, एवरीथिंग is fine, बात सही है। अब समझो ध्यान से, ये वाला जो जीआईएफ यार, इसे थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करते हैं। जीरो से लेके वन तक, जब x हमारा जीरो से लेके वन तक है, अभी x कहां से कहां तक है, क्योंकि three point one four divided by two मतलब वन पॉइंट जीरो समथिंग है ना, नहीं वन पॉइंट फाइव समथिंग आ रहा है। अब ध्यान से समझो, रूट ले लेंगे तो वन पॉइंट समथिंग आएगा, मतलब वन से बड़ी वैल्यू आ रही होगी। लेकिन अब देखो इसको हम लोग दो पार्ट में ब्रेक करेंगे, एक तो x zero से वन तक, एक x one से लेके पाई बाई टू तक, वो भी रूट के साथ, है ना। अब समझो x square जो होगा ये आपका जीरो से लेके वन तक ही होगा, और यहाँ x square जो होगा वन से लेके ये पाई बाई टू तक होगा। Pi by two is basically one point five something. तो इसको देखो, ये जो जीआईएफ इसको आप दो बार में ले जा सकते हो। इसको यही कहते हैं भाई हम पार्ट बाय पार्ट अगर सॉल्व करें, जैसे यहाँ पे हमने क्या किया भाई, जीरो से लेके वन टाइम्स तक हम लोग एक बार गए, इस तरीके से लिखा, और प्लस वन टू हम रूट पाई बाई टू जा रहे हैं, है ना। और ये क्या लिखा हुआ है, एक्स स्क्वायर यहाँ पे डी एक्स लिखा हुआ है। बात समझने की कोशिश करिएगा।
ये तो हमने लिख लिया। अब यहाँ पे हमें बड़े ही क्लियरली पता है कि जब भी ये एक्स स्क्वायर जीरो से वन होगा, एक्स को भाई ये जो वैल्यू ये एक्स की है तो एक्स स्क्वायर भी जीरो से वन तक ही आएगा। तो जब भी जीरो से वन तक वैल्यू आएगा तो इस वाले की हमेशा वैल्यू कितनी आएगी, जीरो आएगी, है ना। प्लस अब जीरो का इंटीग्रेशन जीरो ही होगा। इंटीग्रेशन ऑफ वन से रूट पाई बाई टू तक, तो एक्स स्क्वायर कहाँ तक जाएगा, वन से पाई बाई टू तक, मतलब वन से वन पॉइंट फाइव। जीआईएफ के अंदर का वन टू वन पॉइंट फाइव हमने वैल्यू रखी हुई तो हमेशा वन वैल्यू देगा, तो ये वन से लेके रूट पाई बाई टू और यहाँ पे हमेशा वन आएगा, तो ये डी एक्स लिख दिया, तो बेसिकली ये root over pi by two और माइनस वन आ गया। So this is the answer of this particular I one. चलो हमने इसे I one बोल दिया, तो I one का जो आंसर आता है root pi by two minus one आता है। क्लियर है। Now moving to second part. अब सेकेंड पार्ट पे हम मूव करते हैं। ये बेसिकली लिखा हुआ है zero to root pi by two. अच्छा, greatest integer of minus x कितना होता है भाई, कहोगे minus one minus greatest integer of x. Clear है। तो यहाँ पे माइनस वन तो माइनस डी एक्स यहाँ लिख देते हैं, माइनस यहाँ पे अगेन जीरो से रूट पाई बाई टू तक ये cos x d x. Is this clear to everyone? Cos x और यहाँ पे हमने कर दिया भाई साहब डी एक्स। फाइन। अब समझो यहाँ पे भी सेम कहानी, इसकी जो वैल्यू आएगी ये तो आपको पता ही, पहले इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। जो cos x होता है यार, कुछ इस तरीके से ड्रॉ हम करते हैं ना, ये वाली जो वैल्यू ये पाई बाई टू होती है, रूट पाई बाई टू उससे छोटा होगा, रूट पाई बाई टू बेटा या कुछ यहाँ पे आ रहा होगा आपका रूट पाई बाई टू, भाई ऑब्वियसली पाई बाई टू से तो छोटा ही होगा। इट मीन्स जो हमारी ग्रेटेस्ट इंटीजर cos x की वैल्यू आ रही है from zero to root pi by two, अगर हमने ऐसा काम किया भाई कि हम जीरो से लेके रूट पाई बाई टू तक x को वेरी कर रहे हैं, तो GIF ऑफ cos x जो होगा वो सिर्फ और सिर्फ जीरो से वन के ही बीच में, देखो यहीं तक आ पा रहा है और कहीं नहीं जा रहा है, तो हमेशा वैल्यू कितनी आएगी भाई, कहोगे हमेशा वैल्यू यहाँ पे जीरो आएगी, जीरो का इंटीग्रेशन जीरो ही होगा। अब हमें क्या करना है, बेसिकली इसे सॉल्व करना है भाई साहब। तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, अगेन माइनस होगा, ये root over pi by two आएगा और जीरो का आपका जीरो ही बन जाएगा। अब क्या करना है, फाइनली हमें इन दोनों को ऐड करना है। क्या हो जाएगा, root over pi by two minus one plus और ये minus root over pi by two. आप देख पा रहे हो कि ये कैंसिल होता है, माइनस वन आता है। मॉड लेना है क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में आपको दिख रहा होगा यहाँ पे मॉड लिया हुआ है, तो जैसे ही मॉड लेंगे तो वैल्यू वन आ जाएगी। So one will be the right answer. तो क्वेश्चन उतना भी कठिन नहीं था जितना आपको लगता है, लेकिन बेसिक प्रॉपर्टीज आपको याद होनी चाहिए। आप एक बार इसका कॉमेंट में आंसर बताओ तो डेफिनेटली मैं जान जाऊंगा कि आपको ये वाला कॉन्सेप्ट आता है। Thank you very much.